समय एक सा कभी नहीं रहता। ग्रह नक्षत्र बदलते हैं तो परिस्थितियां भी बदलती है और जहां समस्या है वहां समाधान भी है। तो क्यों अपने जीवन को समस्याओं से घिरा हुआ पाएं? आइए समाधान ढूंढते हैं। आप दिसंबर की इन डेट्स को यदि इन शहरों के आसपास रहते हैं तो अपॉइंटमेंट लेकर के मुझसे मिल सकते हैं। तो आप और मैं सिर्फ आपकी कुंडली पर ही चर्चा करेंगे, विश्लेषण करेंगे कि क्या समस्या है और इसका समाधान क्या करना चाहिए। एक दिसंबर को मैं पटना शहर में रहूंगा, बिहार की राजधानी पटना में। दो दिसंबर को दिल्ली में, सात से आठ दिसंबर को जमशेदपुर में अर्थात टाटा नगर के पास जमशेदपुर, वहां पर। थर्टीन दिसंबर को मुंबई में, फोर्टीन दिसंबर को बेंगलोर में, फिफ्टीन दिसंबर को हैदराबाद में, बीस से बाईस दिसंबर को मुंबई में, छब्बीस से सत्ताईस दिसंबर को दिल्ली में और वापस अट्ठाईस दिसंबर को मुंबई में और उनतीस दिसंबर को मैं आपको पूना में मिलूंगा। तो आप यदि इन शहरों के आसपास रहते हैं और आपको कोई न कोई समस्या है जिसका आपको विश्लेषण ढूंढना है, जिसका समाधान आपको ढूंढना है, तो आपको समय निकाल करके मिलना चाहिए। जब हम मिलेंगे तो तभी प्रयास कर पाएंगे आपकी समस्याओं को समझ करके उसका समाधान ढूंढने का। नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali. आप सभी का स्वागत अभिनंदन हमारे एपिसोड में और December 2019 के masik rashifal में। मैं Kark rashi वालों के लिए यह राशिफल बता रहा हूं और यह राशिफल मून साइन पर आधारित है, अर्थात आपकी राशि पर आधारित है। क्योंकि बार-बार comment आते हैं, बार-बार आपके क्वेश्चंस आते हैं कि राशि पर है, लग्न पर है, इसलिए मैं पहले ही स्पष्ट कर रहा हूं ताकि आप उस आधार पर यह प्रोग्राम देख पाएं, एपिसोड देख पाएं। माह के आरंभ में जो ग्रहों की स्थिति है, सबसे पहले राशि से फोर्थ हाउस में मंगल और बुध स्थित हैं। मंगल फोर्थ हाउस में होने पर मंगली कुंडली कही जाती है। सूर्य राशि से फिफ्थ हाउस में है। शुक्र, बृहस्पति, शनि और केतु ये चार ग्रह आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस में है। आपकी राशि के ट्वेल्थ हाउस में राहु विराजमान है, जो कि तेईस सितंबर 2020 तक यहीं विराजमान रहेंगे। और राशि से ट्वेल्थ राहु व्यक्ति को थिंकर बना देता है, बहुत ज़्यादा सोचने वाला बना देता है और व्यक्ति अनस्टेबल और वेवरिंग हो जाता है, अर्थात कोई चीज़ का निर्णय लेने में सकुचाने लगता है, उसकी निर्णय क्षमता प्रभावित होती है। राशि से फोर्थ हाउस में मंगल व्यक्ति को मेंटल टॉर्चर कर सकता है और व्यक्ति को अंदर ही अंदर से दुखी करता है, या ये बोल सकते हैं कि वो पारिवारिक रूप से दुखी हो जाता है। वो जो चाहता है वो उसे हासिल नहीं हो पाता, लोग उसकी बात नहीं मानते और वो अपने ही घर में अपमानित होने लगता है। सूर्य राशि से फिफ्थ हाउस में है, आपकी राशि से सेकंड हाउस का स्वामी सूर्य है जो कि फिफ्थ हाउस में स्थित है, एक ट्रायंगल में स्थित है, त्रिकोण सबसे मजबूत बोला गया है। उसके बाद में केंद्र की स्थिति आती है, तो त्रिकोण में बैठा हुआ सूर्य यहाँ पर आपको कुछ न कुछ शिक्षा में बाधा दे सकता है या आपको पेट से संबंधित समस्याएं दे सकता है। 5 नवंबर 2019 को बृहस्पति अपनी राशि चेंज कर चुके हैं, आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस में बृहस्पति आ चुके हैं। जो स्थिति आपने बहुत ज़्यादा अच्छी देखी है 11 अक्टूबर 2018 से 5 नवंबर 2019 तक, वो स्थिति अब चेंज हो चुकी है, वो स्थिति अब परिवर्तन हो चुकी है। अब आपको 29 मार्च 2020 तक जो स्थिति देखनी है वह आपको फाइनेंशियली या ये बोल सकते हैं बुद्धि बल से, गृह सुख से, संतान सुख से, मेंटल स्ट्रेंथ से, आर्थिक रूप से कुछ न कुछ आपको सामंजस्य करना पड़ेगा, एडजस्टमेंट ढूंढना पड़ेगा। और या ये बोल सकते हैं कि जो स्थिति पहले थी वो स्थिति अब नहीं रहेगी, आपको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, आपको जो इनकम है उसका सब्स्टिट्यूट ढूंढना पड़ेगा। इनकम में जब कमी आएगी, खर्चे तो कम आप कर नहीं सकते, तो इनकम को ही बढ़ाना पड़ेगा और खर्चों को नियंत्रित करके कितना कर सकते हैं उसकी भी अपनी एक सीमा है, उसकी भी अपनी एक लिमिट है। राशि से छठे भाव में शनि बहुत अच्छा माना जाता है, बहुत ही अनुकूल माना जाता है, शानदार रिजल्ट देने वाला माना जाता है और साथ में केतु भी विराजमान है। तो ये जो स्थिति है राशि से सिक्स पोजीशन में जब शनि है वो 24 जनवरी 2020 तक ही आपके लिए बहुत ज़्यादा शुभ है, उसके आगे बढ़ जाएगा। 24 जनवरी 2020 को मकर राशि में राशि से सेवंथ आ जाएगा। तो राशि से सेवंथ हाउस में अपने ही घर में शनि आएगा, फिर भी दाम्पत्य सुख के लिए, फिर भी गृहस्थ सुख के लिए, विवाह सुख के लिए, जिन लोगों का विवाह नहीं हुआ है उनके लिए यह अच्छा नहीं माना जाएगा। शुक्र राशि से सिक्स्थ हाउस में है, अतः शुक्र इलेवेंथ हाउस का लॉर्ड भी है, गेन का मालिक भी है, सुख स्थान का मालिक भी है और शुक्र राशि से सिक्स्थ हाउस में है, शत्रु राशि में स्थित है। 15 दिसंबर 2019 को वो भी अपनी राशि चेंज करके केंद्र में आ जाएंगे, मकर राशि में आ जाएंगे, वहां से उसको अच्छा बोला जाएगा, वहां से वो शुभ हो जाएगा। बिजनेस के क्षेत्र में आपकी कार्य क्षमता के लिए अच्छा है, गेन के लिए अच्छा है, लेकिन वही शुक्र सेवंथ हाउस में जाकर के, राशि से सेवंथ हाउस में जाकर के दाम्पत्य सुख में समस्याएं दे सकता है, एक प्रकार से वहम की स्थिति कर सकता है, गृहस्थ सुख में बाधक बन जाएगा, दाम्पत्य सुख में बाधक बन जाएगा, क्योंकि शुक्र यहाँ पे एक सिद्धांत का काम करता है, कार को भावना है, जिस भाव का कारक है, भोग सुख का कारक है शुक्र, सेवंथ हाउस भोग सुख के लिए माना जाता है, उस भाव में जाकर के उस सुख की कमी कर देगा, असंतुष्टि दे देगा। तो ये है ग्रहों की स्थिति और इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा वो मैंने संक्षेप में आपको बताया है। अब बात करते हैं प्रत्येक सेक्टर की आपकी जिंदगी में जो इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला सेक्टर है आय और धन और संपत्ति। तो आय की जो स्थिति है अर्थात आप देख लीजिए कि मंगल की दृष्टि, आठवीं दृष्टि आय भाव पर है और आय भाव का स्वामी, क्योंकि मैं हमेशा आपको एक सिद्धांत बोलता हूं कि भाव से भावेश ज़्यादा बलवान होता है। भाव का अर्थ है इलेवेंथ हाउस, तो इलेवेंथ हाउस का स्वामी है वो भावेश कहलाएगा। वह है सिक्स्थ हाउस में, रोग स्थान, कर्ज स्थान, कंपटीशन का भाव, सेक्रीफाइस अभाव, ये बोल दीजिए, कोर्ट कचहरी बोल दीजिए। जो भाव नेगेटिव है वहां जाकर के शुक्र आपको इनकम कैसे दे सकता है, आपको इनकम से संतुष्ट कैसे कर सकता है। और मंगल की भी दृष्टि है, आठवीं दृष्टि मंगल की है इलेवेंथ हाउस पे। और मंगल कौन है? मंगल आपकी राशि कुंडली के हिसाब से कैरियर का स्वामी है, टेंथ हाउस का स्वामी है। और मंगल राशि से फोर्थ आने पर व्यक्ति को दुखी करता है, परेशान करता है, हृदय से, मन से व्यक्ति को दुखी कर देता है। और इसीलिए एक नाम दिया जाता है, इसी के लिए एक छोटा सा वाक्य बोला जाता है कि मेंटली टॉर्चर्ड है। तो मेंटली टॉर्चर जब होगा, व्यक्ति को तनाव जब आएगा, तो उसका सीधा सा असर उसकी कार्यक्षमता पर पड़ेगा, उसके स्वास्थ्य पर पड़ेगा, उसकी मन स्थिति पर पड़ेगा। वो व्यक्ति हाइपर हो जाएगा, वो गुस्से में आ जाएगा, आवेश, क्रोध, जिद, स्ट्रेट फॉरवर्ड, शॉर्ट टेम्पर्ड, गाली गलौज, ये सब जब ही होता है जब व्यक्ति दुखी होता है, जब व्यक्ति परेशान होता है, जब व्यक्ति तनाव में होता है। तो ये स्थिति आपके लिए है। तो Kark rashi वाले व्यक्ति ये विशेषकर ध्यान रखें, स्पेशली ध्यान रखें कि यह जो माह है, इस माह में 25 दिसंबर 2019 तक आय से संबंधित स्थितियां ज़्यादा बेटर नहीं हैं, लेकिन कुछ परसेंट स्थिति जब ठीक हो सकती है जब 15 दिसंबर को शुक्र अपनी राशि परिवर्तित कर लेगा। उस समय आप बोल सकते हैं कि कुछ स्थिति बेहतर हुई है, कुछ मन को राहत मिली है। और उसके बाद 25 दिसंबर को जो ही मंगल भी राशि चेंज कर लेगा, उससे आपको और फर्क पड़ेगा, उससे आपकी स्थिति और कुछ ठीक हो सकती है, ये बोला जा सकता है। तो जो भी इनकम के क्षेत्र में सोच रहे हैं कि उनकी इनकम बढ़ने वाली है या वो ये खरीद लेंगे और कुछ भी इनकम बढ़ जाएगी, या उनकी सोच विचार इनकम को लेकर एक्सपेंसेस करने की, कुछ यात्राओं की है, कुछ ऑर्नामेंट्स खरीदने की है या इन्वेस्टमेंट करने की है, उन लोगों को ज़रूर मैं सावधान करना चाहता हूं कि इनकम से रिलेटेड जो संभावना है वो थोड़ी सी कमज़ोर है। लेकिन ऐसा नहीं है कि इनकम होगी ही नहीं। आप सौ रुपये के लिए इनकम करेंगे लेकिन आपको पिचहत्तर रुपये ही मिल पाएंगे, मान लीजिए किसी को पचास रुपये ही मिल पाएंगे, लेकिन मिलेगा तो जरूर, और आज नहीं मिलेगा तो कल मिलेगा। इसलिए संभावनाएं खत्म नहीं हुई है। और ये जो स्थिति है गोचर की है, टेम्परेरी है, निरंतर ये स्थितियां बदलती रहती है। मैं आपको हमेशा कहता हूं कि जो भी ये राशिफल है, राशिफल सिर्फ और सिर्फ आप पर ही घटित नहीं हो रहा है। एक ही राशि के लगभग ग्यारह करोड़ लोग हैं, हम उनकी बात कर रहे हैं। इसलिए मान लीजिए कोई आदमी जस्ट जॉब ही कर रहा है तो जॉब में तो उसको सैलरी तो पूरी मिलेगी, लेकिन पूरी मिलने के स्थिति में एक स्थिति और इसमें डेवलप हो जाएगी कि यदि आप नौकरी पे गए ही नहीं, आपने छुट्टियां ज़्यादा ले ली, मान लीजिए आपकी हेल्थ ठीक नहीं है, घर में कोई बीमार है, ऐसी स्थिति में आपकी सैलरी आपको कट करके मिलेगी।
तब ऐसी स्थिति में उसको इनकम में कमी आ जाएगी, जो उसको मिलने वाला है वो ही कम मिलेगा, तो वो अपनी आवश्यकताएं कैसे पूरी करेगा, या जो उसने अपनी इच्छाएं पाल रखी है, मान लीजिए न्यू ईयर पे उसको बाहर जाना है, लेकिन उसकी इनकम की स्थिति ही उसको जो मिलने वाला है वही स्थिति उसको कंफर्टेबल नहीं हो रही है, तब ऐसी स्थिति में उसके सारे प्लान्स अपने आप में सिमट जाएंगे, अपने आप धराशायी हो जाएंगे। अब हम बात कर रहे हैं धन और संपत्ति की। बृहस्पति 5 नवंबर 2019 को जब राशि परिवर्तन कर चुके हैं तो राशि से सिक्स्थ हाउस में आ चुके हैं और बृहस्पति की दृष्टि हमेशा शुभ फल देती है और स्पेशली ग्रहों की दृष्टियां ही कमाल करती है। जो ग्रह हैं उनका इंपैक्ट उतना नहीं है जितना उनकी दृष्टियों का है। जहां जहां वो देखते हैं वहां अपना प्रभाव ज़्यादा दिखलाते हैं। ये ज्योतिष का एक सिद्धांत है, इसको याद रखिए। तो बृहस्पति की दृष्टि है आपके कैरियर हाउस पर है, साथ साथ ट्वेल्थ हाउस पर है और सेकंड हाउस पर है। तो बृहस्पति की शुभ दृष्टि सेकंड हाउस पर है। सेकंड हाउस है इन्वेस्टमेंट का, आपकी प्रॉपर्टी का, धन और संपत्ति का, जिसकी हम बात कर रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में इस माह में आप इन्वेस्टमेंट करके फायदा उठा सकते हैं। आप जो भी कमोडिटी में, शेयर मार्केट में, स्पेकुलेशन में, लॉटरी में, जिसमें भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं या जिसमें भी आपका मन होता है, अर्थात आपको इन्वेस्टमेंट तो किसी न किसी में करना है। कोई लोग म्यूचुअल फंड्स में करते हैं, कोई शेयर्स में करते हैं, ट्रेडिंग में करते हैं, कोई फ्यूचर ट्रेडिंग करते हैं और कोई एक्चुअल में उस शेयर की जो डिलीवरी है, डिलीवरी बेस्ड काम करते हैं। तो आप जिस क्षेत्र में भी काम करते हैं उस क्षेत्र की मैं बात कर रहा हूं कि इन्वेस्टमेंट में जरूर फायदा होने के योग हैं। ये जो स्थिति है इस माह में स्थिति है, ये आपको इन्वेस्टमेंट में फ़ायदा करा सकती है। मान लीजिए आप प्रॉपर्टी पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, मान लीजिए आप ऑर्नामेंट्स में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, कोई हीरे जवाहरात आप खरीदते हैं और वापस उनको बेचने का काम करते हैं, ऐसी स्थिति में यह कार्य, ये समय अर्थात ये माह आपको फ़ायदा दे सकता है इन्वेस्टमेंट में। आपके बॉन्ड्स, आपकी संपत्ति, आपकी पूंजी, आपकी कैपिटल, आपकी स्ट्रेंथ ये बढ़ सकती है। यदि कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं या प्रॉपर्टी बेचना चाहते हैं तब भी स्थिति आपके लिए लाभदायक रहेगी, गेन वाली रहेगी। तो ये स्थिति थी धन और संपत्ति की और आय की। तो आय के मामले में स्थिति संतुष्टिपूर्ण नहीं है, लेकिन धन और संपत्ति के मामले में स्थिति संतुष्टिपूर्ण है, गेन वाली है। ये बात यहाँ पर स्पष्ट है, क्लियर है। अब बात करते हैं आपके पारिवारिक सुख की और भूमि भवन के सुख की। तो जहां तक परिवार के सुख की बात है, राशि से फोर्थ हाउस में आया हुआ मंगल आपको घर में सुखी नहीं रहने देगा। घर में एक प्रकार से वैचारिक मतभेद बोल दीजिए, आपस में कासुनी बोल दीजिए, एक दूसरे को नीचा दिखाने की स्थिति बोल दीजिए, लड़ाई झगड़ा बोल दीजिए, या ये बोल सकते हैं अपनी इच्छाएं, अपनी जिद पूरी करने की जो आकांक्षाएं होती है वो यहाँ पर बलवान हो जाएगी। मंगल का मतलब यही है सेनापति, और सेनापति ऑर्डर देता है, सेनापति ऑर्डर सहन नहीं करता है, वो एक ही ऑर्डर सहन कर सकता है जो उसका जनरल होगा।
लेकिन यहाँ पर जो स्थिति है मंगल की स्थिति, वो स्थिति इसलिए तनावपूर्ण है क्योंकि मंगल के अंदर आवेश ज़्यादा है, क्रोध ज़्यादा है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है, इमीडिएट रिएक्शन करेंगे आप बिना सोचे समझे। जब इमीडिएट रिएक्शन करेंगे, और जो आपकी राशि है वो भी Kark rashi है, अर्थात चंद्रमा की राशि है, और चंद्रमा कभी स्थिर नहीं रहता है। चंद्रमा पंद्रह दिन कंटिन्यू बढ़ता रहता है और पंद्रह दिन कंटिन्यू घटता रहता है, इसलिए चंद्रमा के पास में कभी स्थिरता नहीं है। इसलिए जिन लोगों की Kark rashi है वो लोग बहुत ज़्यादा इमोशनल होते हैं, सेंसिटिव होते हैं, उनको उंगली पसंद ही नहीं है, अर्थात अपनी ओर कोई भी गलती का इशारा करे कि आपने ये गलत किया है, वो उनको एक्सेप्ट नहीं होता है। इसलिए वो बहुत जल्दी विचलित हो जाते हैं, बहुत जल्दी इमोशन में आ जाते हैं और उसका रिएक्शन बहुत फास्ट करते हैं। तो आपके लिए स्थिति पारिवारिक सुख की नहीं है। और मंगल की जो फोर्थ दृष्टि है वो सप्तम भाव पर है। तो व्यक्ति का सुख कहां से मिलता है? उसकी पर्सनल लाइफ का सुख मिलता है उसकी पत्नी से। जहां पर मंगल बैठा हुआ है वो फोर्थ हाउस है, वो भाव है उसकी माता का, अतः सबसे पहला सुख उसकी मां से मिलता है। फिर उसके बाद पिता की अगर बात करें तो मंगल की सातवीं दृष्टि टेंथ हाउस पर है। टेंथ हाउस पिता का भाव का स्वामी है, ठीक, टेंथ हाउस कैरियर का भी, लेकिन पिता का भाव का भी स्वामी, और पिता के जो सुख का कारक है वो सूर्य है। तो ऐसी स्थिति में जो पारिवारिक सुख की बात है इस दिसंबर माह में और स्पेशली 25 दिसंबर तक ज़्यादा वीक रहेगी या असंतुष्टि रहेगी आपको अपने परिवार वालों के साथ में। जो आप चाहते हैं वो वो मानेंगे नहीं, और वो जो बोल रहे हैं, वो जो मनवाना चाहते हैं वो आप मानना नहीं चाहते। इसलिए जो स्थिति है वो कॉन्फ्लिक्ट है, आपस में एडजस्टमेंट नहीं करने वाली स्थिति है। जो बुध यहाँ पर विराजमान है आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड और आपकी राशि से थर्ड हाउस के लॉर्ड, दो स्थितियों का स्वामी है और दोनों स्थितियां कष्टपूर्ण स्थिति वाली स्थिति में आती है, दोनों भाव कष्टपूर्ण के हैं। इसलिए बुध यहाँ पर पाँच दिसंबर तक और ज़्यादा तकलीफ दे हो सकता है, लेकिन जो ही बुध आगे बढ़ जाएगा तब स्थिति कुछ परसेंट ठीक रहेगी, राहत दे सकती है। जब वो सूर्य के साथ में चला जाएगा और सूर्य के साथ में जाने से बुधादित्य योग हो जाता है। जो व्यक्ति मार्केटिंग में काम कर रहे हैं, मार्केटिंग के क्षेत्र में है, नेटवर्क मार्केटिंग में है, या ये बोल सकते हैं कोई इनको कम्युनिकेशन स्किल वाली स्थिति में है, लोगों को बातचीत करके इम्प्रेस करते हैं, प्रभावित करते हैं, लोगों को मोटिवेशन करते हैं, या कोई स्पीकर है, ऐसी स्थिति में बुध वहां जाकर के जरूर फायदेमंद स्थिति क्रिएट करेगा। अब बात करते हैं भूमि, भवन और वाहन की। उस स्थिति के लिए सूर्य जो स्थिति में आज की तारीख में है, 16 दिसंबर 2019 को सूर्य अगली राशि में चला जाएगा, धनु राशि में चला जाएगा, राशि से सिक्स्थ हाउस में होगा, तब वो स्थिति उसके लिए बहुत ज़्यादा बेटर है। राशि से सिक्स्थ में सूर्य गया हुआ शुभ फल देता है। मंगल भूमि भवन का कारक है, अपने खुद के भाव में बैठा है, जिस भाव का कारक है उस भाव का सुख नहीं देता है, कारक भावना का सिद्धांत यहाँ भी काम करेगा।
और राशि से फोर्थ मंगल को मंगली कुंडली की तरह देखा जाता है, अर्थात अशुभ बोला जाता है, अशुभ मंगल है। नाम मंगल है लेकिन काम अमंगल करेगा। इसलिए जहां तक हो सके इस समय को टालना ही समझदारी है। अर्थात राशिफल का ये फायदा जो मुख्य बात है कि आप समय को मैनेज करें, आप टाइम मैनेजमेंट सीखें, क्योंकि टाइम ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जब आप टाइम मैनेज करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैंने यहाँ से जो शांति से बच करके ये टाइम पीरियड निकाला है वही मेरी सबसे बड़ी पूंजी है, सबसे बड़ी कैपिटल है। शांति भी एक आप अपने आप में बहुत बड़ा फैक्टर है। यदि आप कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करते हैं, चुपचाप उस समय को पार कर लेते हैं, तो आपने बहुत बड़ी जीत हासिल की है। आइए अब बात करते हैं नेक्स्ट सेक्टर की, वह है शिक्षा और संतान सुख। एक त्रिकोण भाव का अधिपति अर्थात फिफ्थ हाउस का लॉर्ड मंगल है जो कि केंद्र में है। तो यही मंगल जो कि फोर्थ हाउस के लिए परिवार के सुख के लिए अच्छा नहीं है, लेकिन शिक्षा के लिए यहाँ पर मंगल को शुभ बोला जाएगा, क्योंकि त्रिकोण का अधिपति केंद्र में उसको राजयोग की स्थिति में बोला जाता है। सूर्य वहां पर पहले ही विराजमान है, सूर्य अपने से सुख भाव में है। सूर्य फिफ्थ हाउस में होने का अर्थ है कि जो भी आप मैनेजमेंट की स्टडीज कर रहे हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में है, अपने डिपार्टमेंट का एग्जाम दे रहे हैं या अपने आप को अपग्रेड करने के लिए कोई एग्जाम दे रहे हैं, वो एग्जाम आपका अच्छा होगा। यह टाइम पीरियड आपको शुभ संकेत दे रहा है। और 16 दिसंबर के बाद में यदि कोई एग्जाम होते हैं, एंट्रेंस टेस्ट भी होता है, तब भी आपको और ज़्यादा फायदेमंद स्थिति में आ जाएंगे और ज़्यादा गेनफुल स्थिति हो जाएगी। शिक्षा में जो स्टूडेंट्स हैं, टेक्निकल लाइन के स्टूडेंट हैं, टेक्नोलॉजी के स्टूडेंट हैं, कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड उन्होंने सब्जेक्ट ले रखा है, इंजीनियरिंग के सेक्टर में है, अर्थात टेक्नोलॉजी का अर्थ यहाँ पर है साइंस प्लस टेक्नोलॉजी, चाहे वो कंप्यूटर साइंस, चाहे वो सिविल इंजीनियरिंग, चाहे वो एविएशन इंजीनियरिंग या मैकेनिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहे हैं, कोई इनको टेक्निकल चीज़ का डिप्लोमा ले रहे हैं, उन लोगों के लिए ये चीज़ बेटर है। और जो गवर्नमेंट सेक्टर में है या जिन लोगों ने सेना में या एनडीए का एग्जाम देकर के पास हो चुके हैं, उन लोगों को आर्म्स एंड एमुलेशन की जो ट्रेनिंग होती है उसमें वो कमाल का प्रदर्शन कर पाएंगे, कमाल की समझ अपनी बता पाएंगे। और यही जो सूर्य है 16 दिसंबर को आगे बढ़ करके शिक्षा में और इंप्रूवमेंट करेगा। और जो ही मंगल भी 25 दिसंबर को अपनी खुद की राशि में आ जाता है, अर्थात वृश्चिक राशि में जब आ जाएगा, त्रिकोण में आ जाएगा, एक केंद्र का मालिक त्रिकोण में आएगा। Kark rashi के लिए मंगल मुख्य ग्रह है। मंगल आपकी राशि के लिए, आपके लग्न के लिए की प्लेनेट है। यदि आपका कर्क लग्न है तो भी मंगल की प्लेनेट है, और आपकी यदि Kark rashi है तो भी मंगल आपकी राशि के लिए की प्लेनेट है, क्योंकि एक केंद्र और एक त्रिकोण का स्वामी है। और अपने खुद के भाव में आकर के वो जबरदस्त राजयोग बनाएगा, अल्टीमेट सक्सेस देगा, अनएक्सपेक्टेड गेन देगा। इसलिए इंतजार कीजिए आप 16 दिसंबर 2019 का, और बाद की डेट है 25 दिसंबर 2019 का। ये दोनों डेट आपके लिए कमाल का रिजल्ट लाएगी, अर्थात आपको जिंदगी के वो मुकाम हासिल कराएगी जो आपने सिर्फ सोचा था, देखा नहीं था। आइए अब बात करते हैं संतान की। संतान का अधिपति मंगल है। वह मंगल भी आप देख लीजिए, जैसा कि मैंने अभी बताया है, एक त्रिकोण का जो अधिपति है, स्वामी है, वह मंगल केंद्र में है।
और वापस जहां पर देखता है वो कुंडली में अपनी चौथी दृष्टि सेवंथ हाउस को देखता है, सातवीं दृष्टि से आपके कैरियर हाउस को देखता है और आठवीं दृष्टि से आपके गेन स्थान को देखता है। ऐसी स्थिति में संतान का सुख आपको भरपूर मिलना चाहिए। आप संतान की जो भी प्रसिद्धि है, जो भी सफलता है, उससे गौरवान्वित होंगे, अर्थात आपको और ज़्यादा बेटर महसूस होगा कि जो आपने प्रयास किए हैं संतान को पढ़ाने के लिए, उसको आगे बढ़ाने के लिए, वो वास्तव में सही रास्ते पर है, या संतान को सेटल महसूस करके उसको ज़िंदगी में सही ढंग से एडजस्ट होते हुए देख करके आप बहुत खुश होंगे, बहुत प्रसन्न होंगे, या ये बोल सकते हैं संतान से आपको सुख मिलेगा। अब बात करते हैं संतान प्राप्ति की, जिनके पास संतान नहीं है या संतान है एक, और मान लीजिए जिनकी एक संतान है और वो दूसरी संतान के लिए प्लान करना चाहते हैं, उन लोगों के लिए मैं बोल रहा हूं कि ये समय से ज़्यादा बेटर समय आपको 29 मार्च 2020 से लगा करके और 30 जून 2020 तक आने वाला है, जब बृहस्पति राशि से सेवंथ हाउस में होंगे और वहाँ से आपकी राशि को देखेंगे, वहाँ से पराक्रम स्थान को भी देखेंगे और आय स्थान को भी देखेंगे। ऐसी स्थिति में क्योंकि बृहस्पति संतान का कारक होता है, इस समय बृहस्पति रोग भाव में है, अच्छा होगा कि आप थोड़ा सा इंतजार करें। यह समय नेगेटिव नहीं है, लेकिन यह समय बहुत ज़्यादा बलवान नहीं है, बहुत ज़्यादा बलशाली नहीं है। जब मैं संतान की बात करता हूँ, संतान का मतलब है वो क्षण जब आपने संतान अपने गर्भ में पालनी है तो आगे अच्छा समय होना चाहिए ताकि आप खुश होकर के उस संतान को जन्म दे सकें और अच्छे योग में संतान जन्म हो और आपको कोई मेडिकली प्रॉब्लम नहीं आ पाए, शारीरिक समस्याएं आपको नहीं आ पाए, इसलिए अच्छे समय का चुनाव किया जाता है। और मुहूर्त का मतलब यही होता है कि अच्छे समय का चुनाव, अर्थात जो घड़ी, जो ग्रह नक्षत्र, जो पल अच्छे हैं, उस समय कोई काम किया जाए तब वो काम संपूर्ण होता है, अर्थात वो काम बिना विघ्न के पूर्ण होता है, इसीलिए मुहूर्त की इंपॉर्टेंस होती है। आइए अब बात करते हैं स्वास्थ्य की और शत्रुओं की। एक सिद्धांत है कि पापी ग्रह पाप स्थान में जाकर के सदैव बलवान होते हैं। एक एग्जाम्पल है कि कोई भी असामाजिक तत्व है जिसे आप आम भाषा में गुंडा कहते हैं, वो अपने इलाके में जाकर के बहुत कंफर्टेबल महसूस करेगा, लेकिन हम और आप यदि उस इलाके में चले जाएं तो बहुत जल्दी वहां से निकलने की ट्राई करेंगे। हम कंफर्टेबल नहीं है, लेकिन पुलिस स्टेशन के सामने से निकलते समय हम अपने आप को बहुत कंफर्टेबल महसूस करते हैं, लेकिन वो गुंडा जो है, असामाजिक तत्व है, वो पुलिस थाने के सामने से नहीं निकलेगा, वो हमेशा पीछे की गली पकड़ेगा कि मैं बिना किसी नज़रों में आए हुए निकल जाऊं, या वो रास्ता ही नहीं पकड़ेगा जिस पे कोई पुलिस की कोई थाना आता हो, पुलिस चौकी आती हो, उसके सामने से गुजरना ही नहीं चाहेगा। वो हमेशा हमेशा अपने कंफर्टेबल जोन में रहना चाहेगा जहां पर कि उसके साथी है। ठीक यही स्थिति यहां पर भी है कि बारह भाव में से छः जो भाव है वो नेगेटिव है, छः भाव पॉजिटिव है। तो सदैव जो पाप स्थान है ठीक, फॉर एग्जाम्पल थर्ड हाउस है, थर्ड हाउस को अष्टम से अष्टम होने के कारण मारक माना गया है। सिक्स हाउस रोग, कर्ज, कंपटीशन, अभाव के लिए जाना जाता है। अर्थात कोई भी व्यक्ति अपनी जिंदगी में रोग नहीं चाहता, कर्ज नहीं चाहता, कंपटीशन नहीं चाहता, वाद विवाद नहीं चाहता, क्लेश नहीं चाहता, कोई भी ऐसी स्थिति नहीं चाहता जिसके लिए अभाव शब्द बोला जाए। और आठवां भाव नेगेटिव है, अकस्मात दुर्घटनाओं का है, मति भ्रम का है। जो जो भी हमारी जिंदगी में खराब होता है, साजिशें होती है, वो सब राशि से एट्थ हाउस से देखी जाती है। और ट्वेल्थ हाउस नाश का है। जो व्यक्ति जन्म लेता है और पूरा चक्र काट करके एंड में क्या बोलते हैं, शरीर मिट्टी हो गया। अतः जो हमारे पास में है वो नाश होगा ही होगा। और इसीलिए जन्म कुंडली में ट्वेल्थ हाउस नाश का है, जिसको लास्ट भाव कहा जाता है। बारहवां भाव कौन सा है? नाश का है। नाश का अर्थ जो आपका पुण्य है वो नाश हो सकते हैं, जो आपका रुपया पैसा है वो नाश हो सकता है, आपका स्वास्थ्य है वो नाश हो सकता है, नेम फेम है वो नाश हो सकता है। अतः जो आपने कमाया है वो और जो आपको पैतृक संपत्ति के रूप में मिला है वो आप नाश कर सकते हैं। आपको शरीर भी जो मिला है वो भी एक दिन मिट्टी हो जाएगा, इसीलिए ट्वेल्थ हाउस बोला जाता है। तो फिर वही बात आ गई यहाँ पर वापस घूम फिर करके कि राशि से सिक्स्थ हाउस में जब शनि है, जब केतु है, ऐसी स्थिति में यहाँ पर रोग होने की, यहाँ पर कोई दुश्मनों के पनपने की, साजिश होने की संभावनाएं नहीं है। और इसीलिए राशि से सिक्स्थ, राशि से थर्ड, राशि से इलेवेंथ या पाप भाव में, नेगेटिव भाव में नेगेटिव प्लेनेट्स हमेशा शुभ फल देते हैं। यही कहावत है और यही कहा जाता है, यही मान्यता है और ये सिद्धांत भी है। सूर्य यहाँ पर 16 दिसंबर को आने से इस स्थिति में और बलवान हो जाएगा, क्योंकि बृहस्पति और सूर्य दोनों आपस में मित्र है और बृहस्पति अपनी मूल त्रिकोण राशि में, सूर्य मित्र राशि में आ जाएगा। और तीन राक्षस ग्रह शुक्र, शनि और केतु, ये तीन वहां पर बलवान होंगे और सूर्य भी क्योंकि क्रूर ग्रह है इसलिए वहां पर बलवान माना जाएगा। तो एक प्रकार से आप ये बोल सकते हैं कि पांच में से तीन ग्रह आपके लिए यहाँ पर शुभ संकेत देंगे, आपके लिए स्ट्रेंथ वाला स्थिति कर देंगे कि राशि से सिक्स्थ आया हुआ सूर्य, शनि और केतु आपको पॉजिटिव फल देंगे। शनि जो कि एट्थ हाउस का स्वामी है वो आपको पॉजिटिव देगा। सूर्य जो कि सेकंड हाउस का स्वामी है, सेकंड हाउस इसलिए खराब माना जाता है कि वो सप्तम जो भाव होता है वहां से षडाष्टक करता है, इसलिए रोग और मृत्यु का संबंध बना देता है। अपने आप में योग है षडाष्टक जो कि अच्छा नहीं माना जाता है। जहां पर केतु होता है उस स्थान की लालसा, उस स्थान की वासना कभी पूरी नहीं हो पाती है और इसलिए केतु को सदैव अधूरापन का भाव कहा जाता है। तो रोग का भाव नहीं मिलेगा या कर्ज का सुख नहीं मिलेगा तो अच्छी बात है। ठीक, कौन व्यक्ति ऐसा है जिसको रोग चाहिए, कर्ज चाहिए, अब किसको वाद विवाद चाहिए, क्लेश चाहिए? किसी को नहीं चाहिए। हमारी ज़िंदगी में हम सुख चैन चाहते हैं, हमारी ज़िंदगी में हम धन चाहते हैं, गेन चाहते हैं, लाभ चाहते हैं, यश चाहते हैं, ये सब हमको अच्छी अच्छी चीज़ें चाहिए। लेकिन ज़िंदगी में जब खराब स्थिति आती है तो हम रोना रोते हैं या हम ये बोलते हैं कि भाग्य साथ नहीं दे रहा। भाग्य सदैव साथ देता है।
जो कर्म करते हैं भाग्य सदैव उनका साथ देता है और जो आपकी कुंडली में लिखा हुआ है वो सब कुछ आप भोगते हैं, क्योंकि पिछले कर्म जो प्रारब्ध है, जो आपने भुगतना है वो आप साथ में लेकर के आए, वो कैरी करके आए, वो सब आपने भुगतना है। लेकिन इस माह में, दिसंबर माह में ना तो रोग आपको भुगतना है, ना दुश्मनों से संबंधित कोई भी आपको क्लेमिटी, कोई भी नेगेटिविटी देखने को मिलेगी। इस बारे में आप निश्चिंत रहिए। आइए अब बात करते हैं दाम्पत्य सुख की और आपके प्रेम प्रसंगों की। तो जहां तक दाम्पत्य सुख का सवाल है, सेवंथ हाउस का लॉर्ड शनि है और राशि से सिक्स्थ हाउस में शनि होने से इस भाव का नेगेटिव इंपैक्ट आपको नहीं मिल पाएगा। साथ ही साथ ये बृहस्पति की जो दृष्टि है वो ट्वेल्थ हाउस पर भी है और सेकंड हाउस पर भी है। सेकंड हाउस वाणी का है और ट्वेल्थ हाउस भोग सुख भोगने का है, अर्थात सुख सुविधाएं भोगने के लिए ट्वेल्थ हाउस देखा जाता है। जब आप रुपया कमा लेते हैं तब आप उसको खर्च करके सुख महसूस करते हैं कि मैंने ये चीज़ खरीद ली है। यही बात सुख सुविधाओं पर भी लागू होती है कि जो भी सुख सुविधाएं, जो भी हम सुख भोगते हैं वो ट्वेल्थ हाउस से भी देखा जाता है। बृहस्पति उस ट्वेल्थ हाउस पर दृष्टिपात करता है जो कि शुभ है। शनि भी ट्वेल्थ हाउस पर दृष्टिपात करता है, अतः ट्वेल्थ हाउस की जो भी नेगेटिविटी होगी वो शनि नष्ट कर देगा। ऐसी स्थिति में जो आपको मिलेगा द्वादश भाव का सुख मिलेगा। तो ये स्थिति दाम्पत्य सुख के लिए, यह स्थिति दिसंबर 2019 में आपके लिए बेटर है, पॉजिटिव है। मंगल जहां पर स्थित है वहां से चौथी दृष्टि आपकी राशि के सेवंथ हाउस पर पड़ रही है। मंगल वहां पर उच्च राशि का होता है। ऐसी स्थिति में भी आपको मंगल का स्ट्रेंथ महसूस होगी, एनर्जी महसूस होगी। और मंगल एनर्जी जब देता है, सेवंथ हाउस पर जब एनर्जी देता है, उसको गृहस्थ सुख के लिए जाना जाता है, दाम्पत्य सुख के लिए जाना जाता है, भोग सुख के लिए जाना जाता है। मंगल का एनर्जी देने का मतलब है सुख और भोगना या संतुष्टि मिलना। अब बात करते हैं आपके प्रेम प्रसंगों की, रिलेशनशिप की, गहरी मित्रता की। तो यहाँ पर जो स्थिति है, न तो शुक्र आपको शुभ फल दे रहा है और न आपको एट्थ हाउस का जो लॉर्ड है मंगल, वो भी यहाँ पर कुछ नेगेटिव पोजीशन में है। अर्थात राशि से फोर्थ आया हुआ मंगल व्यक्ति को दुखी करता है, परेशान करता है, मेंटली उसको स्ट्रेस कर देता है। ऐसी स्थिति में जो आप अपने मित्र से बातें कर सकते हैं वो सिर्फ वैर विरोध की कर सकते हैं। छोटी छोटी बातों पर ईगो प्रॉब्लम में आप आकर के लड़ाई झगड़ा कर सकते हैं। ऐसी स्थिति में जो मित्रता है वो आपकी खो सकती है। जो प्यार आपने पाया है, जो स्नेह आपने पाया है, जो भरोसा आपने पाया है, वह आप खो सकते हैं। इसलिए इस समय काल में स्पेशली जब तक मंगल अपनी राशि को क्रॉस नहीं कर लेता है, शुक्र तो 15 दिसंबर को राशि से सेवंथ हाउस में आ जाएंगे, एक प्रकार से स्थिति ठीक हो जाएगी, लेकिन वो स्थिति दाम्पत्य सुख में कमजोर करेगी, लेकिन यहाँ पर आपके प्रेम प्रसंगों में वो सपोर्टिव हो जाएगी।
ये ध्यान रखना चाहिए कि जब तक मंगल है राशि से फोर्थ दृष्टि उसकी सेवंथ हाउस पर है, ऐसी स्थिति में आपको कंट्रोल करना चाहिए अपने मनोभावों पर, जल्दबाजी पर या अपनी इच्छाओं पर। आपने नियंत्रण करके, सेल्फ कंट्रोल करके इस स्थिति से बचना है और स्पेशली अपनी वाणी पर आपने ध्यान रखना है, इमीडिएट रिएक्शन नहीं करना है। जब आप प्यार में हैं, रिलेशनशिप में, प्यार में तो हर आदमी गाली खा करके भी हंसता रहता है, आपको भी वही करना पड़ेगा, क्यों आपके पास में और कोई दूसरा चारा नहीं है। या तो आप मित्रता तोड़ सकते हैं और यदि मित्रता आपको निभानी है, सही मित्र है, उसके साथ में आपको आगे बढ़ना है, प्रणय निवेदन करना है, उसको अपने घर वालों से मिलाना है और उसी से शादी करनी है, ये अगर आपने सोच रखा है तो आपको अपने ऊपर कंट्रोल करना पड़ेगा। आइए अब बात करते हैं आपके कैरियर की और आपके पिता के सुख की। जहां तक कैरियर की बात है, टेंथ हाउस का लॉर्ड मंगल है, उसकी सातवीं दृष्टि अर्थात सीधी दृष्टि आपके कैरियर भाव पर है। बृहस्पति जो कि भाग्य का अधिपति है, अपनी मूल त्रिकोण राशि में स्थित है, 5 नवंबर 2019 को आ चुके हैं, वो आपके कैरियर भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं, जो आपके लिए बहुत शुभ है। तो ऐसी स्थिति में जो कैरियर है वो आपका इंप्रूव करेगा, उसमें स्ट्रेंथ आएगी, उसमें पंख और लगेंगे, अर्थात उड़ान अभी और बाकी है। इसलिए एफर्ट आपको करने पड़ेंगे। नेचर या ये बोल सकते हैं ग्रह आपको सपोर्ट करना चाहते हैं, ग्रह आपको आगे बढ़ाना चाहते हैं, वो आपको पीछे से धक्का दे रहे हैं। आगे बढ़ने के लिए, ऊपर चढ़ने के लिए आपको प्रयास करना है। यदि आप प्रयास करेंगे आपको सक्सेस मिलेगी। एफर्ट करना जरूरी है। पहली शर्त यही है कि आपने एफर्ट करना है। आपको जो चीज़ चाहिए उससे बड़ा हासिल करने की ओर आगे बढ़िए, सपना बड़ा देखिए, अचीवमेंट के लिए सोचिए, प्रोग्रेस के लिए सोचिए। जिंदगी में जो दूसरों ने नहीं किया, आपके खानदान में किसी ने नहीं किया, वो सक्सेस आपको हासिल करनी है। ये जोश और जुनून जब होता है तो व्यक्ति न तो रात देखता है न दिन देखता है, वो सिर्फ और सिर्फ मेहनत करता है और न वो शरीर का सुख देखता है। मेरे स्वर्गीय पिताजी एक सेंटेंस बोलते थे जो शायद आपको भी बहुत अच्छा लगे कि यदि जीवन में बहुत बड़ा व्यक्ति बनना है तो नींद और भूख इन दोनों पर कंट्रोल होना चाहिए। न तो व्यक्ति को नींद सतानी चाहिए, न व्यक्ति को भूख सतानी चाहिए कि मुझे भूख लगी है, अभी मुझे ये खाने को चाहिए, मुझे नींद आ रही है। ये दो चीज़ें उन्होंने स्पष्ट रूप से बताई कि इन दो चीज़ों पर यदि नियंत्रण प्राप्त कर दिया तो आपको बड़ा बनने से समाज के लोग आपको अपनी पलकों पर बिठा सकते हैं, क्योंकि आपकी मेहनत रंग लाएगी। यदि आप कुछ भी काम करोगे, आप उस सब्जेक्ट को टाइम दोगे, उसके पीछे आप लग जाओगे, उसके पीछे पागल हो जाओगे, तो आपको वो सब्जेक्ट अपना लेता है। तो उन्होंने जो मेहनत की, वास्तव में ये सच्चाई दिखती है कि उन्होंने ज्योतिष के ऊपर इतनी मेहनत की कि ज्योतिष ने उनको अपना लिया। आज जब ज्योतिष की बात आती है तो ज्योतिष को घर घर पहुंचाने के लिए श्रीमाली शब्द अपने आप में बहुत पर्याप्त है। 1965 से लगा करके और 1975 तक ये 10 साल जो भारत देश में ज्योतिष को घर घर पहुंचाने का काम किया, वो हमारे खानदान ने काम किया। पहले लोग सिर्फ ज्योतिष को प्राचीन ग्रंथों में पढ़ते थे या किसी न किसी विद्वान के पास में जाकर के वो लोग इसके बारे में सुनते थे, लेकिन उसको आम लोगों तक पहुंचाने का काम, हिंदी के सरल शब्दों में इंग्लिश में पहुंचाने का काम घर घर तक किया, वो हमारे खानदान ने किया। और इसका श्रेय मैं वास्तविक रूप में अपने पिताजी को देना चाहता हूं, जिन्होंने उस जोश और जुनून की हद तक, मतलब जुनून की कोई हद होती है तो मैंने उनको देखा है। रात में तीन बजे यदि आँख खुल गई तो भी मैंने उनको काम करते हुए देखा है, और सुबह अगर आठ बजे मेरी आँख खुल गई तो भी मैंने उनको काम करते हुए देखा है। मैंने कभी सूर्योदय के समय उनको सोते हुए नहीं पाया, न रात को कोई डेट चेंज होने से पहले उनको सोते हुए पाया। अर्थात इतनी कम नींद में जो व्यक्ति सारे दिन काम करे, और उस समय की मैं बात कर रहा हूँ जब सारे दिन लिखना पड़ता था, न तो कोई कंप्यूटर होता था न टाइपराइटर था, जो आपके दिमाग में वो सब आपको लिखना है। आज की तारीख में कंप्यूटर से हम एडिट कर सकते हैं, कोई पैराग्राफ को यहाँ से उठा करके वहाँ कर सकते हैं, चैप्टर को चेंज कर सकते हैं। उस समय ऐसी स्थिति नहीं थी। तो उस समय का जो उन्होंने मेहनत की है, जो उन्होंने रेल की पटरियाँ चलाई है, हम तो सिर्फ उस पर रेलगाड़ी चला रहे हैं। हम तो फिर भी उनसे बहुत अच्छी स्थिति में, सुखमय स्थिति में है कि जो उन्होंने मेहनत की है उसका फ़ायदा हम लोग उठा रहे हैं। तो मेरे कहने का अर्थ, आपको यहाँ पर्सनल बात बताने का अर्थ मेरा यही था कि उस हद तक जोश और जुनून के साथ में आप काम कीजिए कि वो सब्जेक्ट, वो क्षेत्र आपको अपना ले, उससे बड़ी कोई चीज़ नहीं हो सकती। यदि कोई इंजीनियर है, इतना वो इंजीनियरिंग में परिपक्व हो जाए, इतना मैच्योर्ड हो जाए कि उसके नाम से जाना जाए, ठीक, जैसे कि एग्जाम्पल के लिए मेट्रो के बारे में श्रीधरन जी का नाम जानते हैं। जब भी मेट्रो का नाम आएगा, दिल्ली में डेवलप करें या कहीं पर भी मेट्रो डेवलप हो रही है, तो उनके जो प्लान बनाए हुए हैं वो ही प्लान एक्सेप्ट कर रहे हैं। अर्थात कहीं न कहीं पर उनका नाम, उनकी छाप, उनकी छवि आपको दिखाई दे जाएगी। अब बात करते हैं बिजनेस की। जो लोग भी लैंड और building, building material, construction, hotel, restaurant, eatable goods, mining and herbal product, electrical goods, home appliances, इन क्षेत्रों में है, उन लोगों को ये टाइम दिसंबर माह बहुत ज़्यादा गेनफुल रहेगा, बहुत ज़्यादा आपको सक्सेस देगा। और जो लोग जॉब में हैं उन लोगों के लिए भी स्थिति कहीं कमज़ोर नहीं है, वो लोग भी यदि मेहनत करेंगे उनको भी ultimate success, extraordinary gain, unexpected gain मिलना तय है। जहाँ तक पिता के सुख की बात है, मैं आपको बोलना चाहता हूं कि इस समय जो स्थिति है वह स्थिति सूर्य जो अपने कारक भाव है अर्थात टेंथ हाउस वहां से षडाष्टक कर रहा है, 16 दिसंबर 2019 को आने दीजिए, वहीं से आपके पिता का सहयोग आपका मिलना स्टार्ट हो जाएगा। यदि आप आज की तारीख में उनसे कुछ गेन चाहते हैं तो थोड़ा सा आपको पेशेंस रखने की जरूरत है। यदि कोई परामर्श भी चाहिए तो भी, जो भी सपोर्ट चाहिए, थोड़ा सा समय आपको वेट करना है, आधा महीना जाने दीजिए दिसंबर का, उसके बाद में बात करेंगे तो वो आगे बढ़ कर के आपको सपोर्ट करेंगे और इतना सपोर्ट करेंगे कि आपकी आंखें भर आएगी कि मैंने सोचा कुछ और था और पिताजी ने मुझे इतना कुछ दे दिया, अर्थात आपकी झोली भर जाएगी। आइए अब बात करें यात्राओं की।
तो बृहस्पति की सातवीं दृष्टि ट्वेल्थ हाउस पर है और बृहस्पति धर्म के कामकाज में, विवाह के कामकाज के लिए जाना जाता है, गृहस्थ सुख, संतान सुख के लिए जाना जाता है। तो ऐसी स्थिति में बृहस्पति जहां पर देख रहे हैं वहां पर या तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट के लिए और या फिर शादी ब्याह के लिए, कोई उनको लड़की देखने के लिए, लड़का देखने के लिए यात्राएं होंगी। तो साथ ही साथ आपकी कारोबारी यात्राएं भी हो सकती है, साझेदारों को ढूंढने के लिए भी यात्राएं हो सकती है। अर्थात कोई न कोई जो पार्टनरशिप फर्म के लिए आपको फाइनेंसर चाहिए या कोई टेक्नोलॉजी फ्रेंड चाहिए, कोई साइलेंट पार्टनर चाहिए, उस चीज़ के लिए भी आपकी यात्राएं सक्सेसफुल हो सकती है। और राहु ट्वेल्थ हाउस में स्थित है, इसलिए विदेश यात्राएं भी जो लोग करना चाहते हैं, विदेश यात्राएं जिनके मन में इच्छा है घूमने फिरने की, तो दिसंबर एंड में वो यात्राएं कर सकते हैं, विदेश में जा सकते हैं, अपना न्यू ईयर आप विदेश में मना सकते हैं। आइए अब बात करते हैं विशेष उपायों की। यदि व्यापार में मंदी छा गई है तो आप थोड़ा सा कच्चा सूत ले लीजिए, उसे शुद्ध केसर से रंग लें, अर्थात एक कटोरी लें, उसमें पानी डालें, उसमें केसर डाल दें तो अपना आप में पीला पानी हो जाएगा। फिर उस कच्चे सूत को उसमें डाल दीजिए और फिर उसको सुखाएंगे तो पीला रंग जाएगा, अर्थात केसर के रंग में रंग जाएगा। रंगते हुए इस मंत्र का जाप करना, ओम महालक्ष्मी नमः, और इस रंगे हुए कच्चे सूत को अपने व्यापारिक स्थल पर बांध देना है, चाहे हैंडल पर बांध दें, ठीक है, या कोई तिजोरी हो उस पर बांध सकते हैं, या तराजू है उस पर बांध सकते हैं। जो भी स्थिति है वो आपने देखना है, कंफर्टेबल स्थिति कौन सी है जिस पे वो कच्चा सूत आप बांध सकते हैं। इस छोटे से उपाय से आपको व्यापार में मंदी दूर होगी और व्यापार आगे बढ़ने लग जाएगा। यदि नौकरी से संबंधित व्यक्ति इसे अपनी ड्रॉअर में डाल दे तो तरक्की का योग बनने की संभावनाएं अवश्य बलवान होने लग जाती है। अर्थात जो व्यापारी हो वो भी मंदी से बचने के लिए कर सकता है और जो नौकरी करता है वो भी अपने प्रमोशन के लिए यह उपाय कर सकता है। masik rashifal के साथ ही साथ हमने डेली राशिफल देना भी स्टार्ट कर दिया है 1 नवंबर 2019 से। आप ये राशिफल देख रहे हैं पंडित मोहित श्रीमाली द्वारा, जो कि इस विषय में अब अपने पैर जमा चुके हैं। आपका स्नेह, आपका प्यार और आपके अच्छे अच्छे कमेंट उनको मिल रहे हैं। इसके लिए मैं एक पिता की हैसियत से आपको धन्यवाद देना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि आपके जो भी कमेंट्स, आपके जो भी सुझाव हो, उसके अनुसार वो अमल करे और आपकी उम्मीदों पर खरा उतरे। हम अपना पूरा प्रयास कर रहे हैं कि जो आप चाहते हैं वो आप तक बात पहुंचे और आपकी ज़िंदगी में ज्योतिष के रूप में कोई न कोई सक्सेस के झंडे गाड़ें, आपके लिए सहयोगी बने, आपके लिए मार्गदर्शक बने और आपको सही रास्ता दिखाएं। यही हमारी इच्छा है। इस एपिसोड में बस इतना ही। आपको ये राशिफल कैसा लगा आप ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। कोई और सुझाव हो, किसी और फील्ड के बारे में बात करना हो, तब भी आप सुझाव अवश्य दें। आने वाले समय में आपको 2020 का मुख्य राशिफल देखने का मौका मिलेगा, जिसको हमने बहुत विस्तार से, बहुत प्यार से और ज्योतिष के सिद्धांतों के अनुसार, गोचर के सिद्धांतों के अनुसार बनाया है।
आपकी जिंदगी के प्रत्येक क्षेत्र पे हम राशिफल कर रहे हैं और आपको स्क्रीन पर शुभ और अशुभ दोनों डेट्स दिखाई जाएंगी ताकि आप उनको नोट करें। लेकिन ये जो राशिफल आप देख रहे हैं उससे ठीक पहले आपको एक ट्रेलर झलक 2020 या ये बोल सकते हैं ट्रेलर 2020 आपको देखने का मौका मिल चुका है। एक प्रकार से राशिफल की रूपरेखा है। संक्षेप में मैंने आपको राशिफल बतलाया कि 2020 आपका कैसा जाएगा। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल और बुजुर्गों का विशेष रूप से ख्याल रखिए। आप सभी को मेरा नमस्कार, शुभकामनाएं, ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।